नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकेंड हाफ में। अगर हम करेंटली निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 18,217 पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 43,173 पे। अब जाहिर सी बात है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर, क्योंकि जाहिर सी बात है कि आज लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, कल परसों आपकी छुट्टी रहेगी, तो मोस्ट प्रॉब्ली परसों आपका न्यू ईयर है। बट मैं अभी से आपको विश करना स्टार्ट करता हूँ क्योंकि मेरा थोड़ा सा आउटसाइड जाने का प्लान है और वहाँ पे मैं वीडियो डाल पाया नहीं डाल पाया, तो उसके लिए आप सभी लोगों को पहले से ही एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। आज का ट्रेडिंग सेशन चाहो तो आप अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि साल का देखा जाए तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। अगर गलती से अगर आज आपको लॉस होता है या प्रॉफिट होता है, अगर लॉस होता है तो थोड़ा सा बुरा लग सकता है, क्योंकि एक इमोशंस फीलिंग है कि लास्ट डे पे हमने लॉस किया, तो वो उस सिचुएशन से अगर बचना चाहते हो तो अवॉइड कर सकते हो। बाकी अगर प्रॉफिट मिल रहा है और प्रॉफिट में हो तो आज का ट्रेडिंग सेशन यहीं पे क्लोज़ कर सकते हो, बट एनालिसिस करना हमारा काम है, उसको हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं। देखिए सिंपल सी चीज़ है, कल एक आपको अपसाइड का ट्रेंडिंग मूव देखने को मिला था, तो आज एक्सपेक्टेशन ये रहेगी कि मार्केट थोड़ा सा साइडवेज बिहेव कर सकता है। तो यहाँ पे कोई बड़े टारगेट के लिए आप प्ले आउट मत करिएगा, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। छोटे मोटे टारगेट आपको मिल सकते हैं इंट्राडे के अंदर, उन पर आप फोकस ज़रूर करिएगा। अगर हम करेंटली देखें निफ्टी ऑप्शन चेन डाटा में अठारह दो सौ की जो कॉल है, कॉल है वहाँ पे आपको करीब 52 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और पुट पे करीब 60 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, अठारह दो सौ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा आज के इंट्राडे में। अठारह दो सौ के नीचे जाएगा तो ही प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है। अठारह तीन सौ की कॉल पे 48 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे करीब 20 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अब यहाँ पे आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, देखो इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि अठारह तीन सौ की जो पुट है वहाँ पे कितनी तेज़ी से ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है। अगर यहाँ पे 20 लाख से 50 लाख पहुँच जाता है, 60 लाख पहुँच जाता है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो मार्केट थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। अदरवाइज़ अगर यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट इतना ही रहता है तो अठारह दो सौ से लेकर अठारह तीन सौ की रेंज में ही ये कामकाज करेगा। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो देखो यहाँ पे निफ्टी ने क्या किया है, ये आपका हाई था, ठीक है, और ये आपका लो है। ऑलमोस्ट लो के आसपास दोबारा सपोर्ट लेके ऊपर बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है, तो मे बी हाई तक जा सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ऊपर टारगेट आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आज को इंट्राडे में अगर देखने को मिल सकते हैं वो अठारह हज़ार दो सौ अस्सी के आसपास तक के मिल सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे डे चार्ट लगाऊं, हाँ, जो टारगेट आपको मिल सकता है अठारह हज़ार दो सौ बानवे, टू नाइन्टी टू तक का टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए अगर ये ऊपर की तरफ मूव करता है। हालांकि ये चीज़ जानिए कि trend जो है वो पॉजिटिव है, तो जो डिप्स आएंगे उनमें यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा मार्केट को, ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। और उस पॉइंट के तहत यहाँ पे ऊपर अठारह हज़ार तीन सौ तक भी टारगेट देखने को मिल सकता है। प्रॉब्लम नेगेटिविटी तभी आएगी जब हम अराउंड अठारह हज़ार एक सौ पचास के नीचे ट्रेड करेंगे तभी यहाँ पे कोई नेगेटिविटी आएगी, अदरवाइज आपको मार्केट रेंज बाउंड ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है, मतलब range bound to positive trade करता हुआ दिखाई दे सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। बैंक निफ्टी में चलते हैं तो बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी ने क्या थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिखाई है, उसके बाद रिकवरी आ रही है। अब ये रिकवरी एक्सटेंड हो सकती है, यहाँ पे कहाँ तक एक्सटेंड हो सकती है उस चीज़ को आप समझिए कि बैंक निफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो आपका होगा अराउंड फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड तक का आपका ये इंपॉर्टेंट लेवल है, जहाँ तक बैंक निफ्टी अगले वीक में जाने की कोशिश कर सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। आज के लिए आपके लिए जो टारगेट हो सकता है वो आपका अराउंड फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड तक का हो सकता है, अगर ये हाई के ऊपर सस्टेन करने लगता है, अदरवाइज ये इसी रेंज के अंदर कामकाज करने की कोशिश करेगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं, यहाँ पे करंटली कैसा ट्रेड कर रहे हैं। तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में फ्लैट से ग्लोबल मार्केट में कोई ज़्यादा बड़ी यहाँ पे नेगेटिविटी नहीं दिख रही है या फिर पॉजिटिविटी भी नहीं दिख रही है। देखो बात करते करते ही निफ्टी ने अपना डे हाई का टारगेट हिट ही कर दिया है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप समझ लीजिए, थोड़ा सा मार्केट आप sideways to positive trade कर सकता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप प्लान करिएगा अपनी ट्रेड। ज़्यादा एग्रेसिव प्लान मत करिएगा, ना ज़्यादा एग्रेसिव सेल करिएगा, ना एग्रेसिव बाय करिएगा, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।